नमस्ते विद्यार्थी मित्रो स्री ज्ञानमंजरी मोडन स्कूल सी होरनी ई-learning यूटूब चेनल मा आपनो स्वागत छे तोरण ग्यार कोमर्स, विशे वानिज्य पत्रव्यवार अने सेक्रेटरियल प्रेक्टिस SPCC विशे ना गया लेक्टर मा आपने CC ना प्रथम प्रक्रण अंगे नी चर्जा करी हती माहिती संचार नो अर्थ अने तेनी पद्धतियो अने आ माहिती संचार ना अर्थ अने पद्धतियो मा अपने सव प्रथम वानिज्यक माहिती संचार एकलेश्यू तेना अंगेनी माहिती मेलवी हती, तेमज माहिती संचारनी प्रक्रियाना जुदा जुदा सात तबक्कावो विशेनी माहिती मेलवी हती हवे आ प्रक्रणने आगलवधारता अपने आजे माहीती संचार नी जुदी-जुदी पद्धतियो अंगेनो अभ्यास करवानों छे जेमा माहीती संचार नी आ पद्धतियो ने छो विभागमा विभाजित करवामा आवे छे मोखिक माहीती संचार, लेखित माहीती संचार, द्रश्य माहीती संचार, स्राव्य माहीती संचार, द्रश्य के स्राव्य माहीती संचार औने मोन माहीती संचार अने साथे साथे बे महत्वनी एवी पद्धती ओ, मोखिग माहीती संचार अने लेखित माहीती संचार नी पद्धती ना पाइदा अने मरियादा ओ अंगे नी आपने आजे चर्चा करीशू तो हव्या प्रक्रण ने आगल वधार ये चेमा आपने महीती संचार नी पद्धती नी सामान्य वस्तुओ जानी अती के महीती संचार नी पद्धती ओनो केवा संजोगो मा कई-कई अलग पद्धती ओनो उप्योग करवामा आवे छे किम सामान्यरी ते माहीती संचार छे बे अथवा वधारे व्यक्तियों साथे थतो होई छे तो बे व्यक्तियों वच्चे माहीती संचार थाई त्यारे कई पद्धती नो उप्योग करवो अने 2 थी वधारे व्यक्तिओ वच्चे माहीती संचार थाय त्यारे कै पद्धतिओ नो उपयोग करवो ते आपने यहीं जोयू हतु तो हवे आ पद्धतिओ अंगेनी विश्थ्रूत चर्चा करिये जे मा प्रथम पद्धती छे मोखिक माहीती संचार नी पद्धती तो आना शब्द पर्थी जा आपने जानी शक्ये अने आपने आपना शब्द मा कदाच जो आ प्रश्ण अंगे आपने कोई चर्चा न करी होई तो पण एक शब्द मड़्यों एना उपर्थी आपने जानी शक्ये अमा बेवस्तुनों ख्याल हो जो ये के माहीती संचार नों और्थ श्यूं छे अने बीजू के मोखिक एटले श्यूं धाई तो आ मोखिक माहीती संचार एना विशे आपने लखी शक्ये अथवा तो बोली शक्ये राबर तो माहीती संचार एटले श्यूं एतो आपने सिखी गया के माहीती संचार एटले माहीती नी आपले करवी माहीती नू आदान प्रदान करवू अने मोखिक एटले शूँ तो के जे मुख द्वारा बोलाएलू होई तेने मोखिक कहवाई तो जो विद्यार्थी मित्रों मोखिक माहिती संचार नों सामानी अर्थ मलई गयो के मोख द्वारा माहिती नी आपले एटले शूँ थयू मोखिक माहिती संचार बिराबर तो हवे आ मोखिक माहिती संचार ने आपने पाचा तंधाकिय परिस्थिती ने ध्यानमा राखी ने अही रजु करवानों छे तो जोई ये माहिती ने अनुरूप भाषा के शब्दोना उप्योग द्वारा बोलीने करवामा आवती माहिती संचार ने पद्धती तरीके वडखवामा आवे छे भाषा के शब्दोना उप्योग द्वारा आवे बोलीने रजु करवानी छे एटले के भाषा आने शब्दोनों तेमा पण कई जग्याए माहीती रजू करवानी छे, केवा लोकोसामे रजू करवानी छे, कई प्रकार्नी भाषा समझदा लोकोसामे रजू करवानी छे, तेने दिहान माराखी औने योग्य भाषा आने शब्दोनो उप्योग करवामा आवो जोई ये ब्राबर तो माहिती संचार छे, मोखिक रिते रजु करवामा टे तेमा योग्य भाषा आने शब्दोनो उप्योग करवानों छे, अने तेने बोलीने रजु करवामा आवे छे, तेथी तेने मोखिक माहिती संचार कहे छे, माहीती संचारनी आपद्धतीमा उच्चारणनी स्पष्ट ता अने साम्ड़ी शकाए वो मोटो अवाज जरूरी छे उच्चारणनी स्पष्ट ता एटले के जे काई बोलवामा आवे छे ते स्पष्ट बोलावू जोईए तेनो उच्चार स्पष्ट थवो जोईए जेथी करीने सामे वाली व्यक्ती एने सारी रिते समझी शके अने सामली शकाई ते वो मोटो ओवाज हो जो ये जेथी करीने दरेक व्यक्ती सुधिये माहीती सारी रिते पोहँची जाए वाजचीत, वार्तालाप, समवाद, गोष्ठी, पाशन, जूथ चर्चा वगेरे आपद देना उदाहरनों छे वाजचीत, द्वारा माहीती संचार थाई छे, वार्तालाप द्वारा थाई छे, समवाद द्वारा एटले के एक बिजी व्यक्ती ओवच्चे तेना अंगे थोडी कणी बाबतो उपर चर्चा थती होए ने समवाद कहवाई खास करीने प्रेस कॉन्फरेंस गोठववामा आवे त्यारे आवी चर्चा ओथती जोवा मळे छे, जेने समवाद कहवाई गोष्ठी द्वारा कोई पण विशे उपर चर्चा करवामा आवे, वादचीतो करवामा आवे, भाषण द्वारा अने जूथ चर्चा वगेरे आपद्धती ना उदाहराणों छे त्यार बादनों बिजो तेनों प्रकार छे लेखित माहिती संचार तो माहितीने भाषा के शब्दोनों उप्योक करीने योग्ये लिपीमा लखान द्वारा मुकलवामा आवे, एवी पद्धतीने लेखित माहिती संचार नी पद्धती तरीके वडखवामा आवे छे तो उपर मोखिक माहिती संचार जोईू एनों जे रिते आपने अर्थ अलगतार वे ओ, एज रिते लेखित माहिती संचार नों मोखिक माहिती जो बोलीने रजू थत्ती होए, तो लेखित माहिती लखिने रजू करवामा आवे छे, अने तेथी तेने शूं केवाई छे, ल एटले माहिती ने अहीं लखी ने लोको द्वारा जजू करवा मा आवे छे, लोको सुधी तेने पहुंचाड़वा मा आवे छे अहीं लखवानी शेली अने शब्दोनी योग्य पसंदगी महत्वनो भाग बजवे छे मोखीक माहिती संचारण मा शेली अने शब्दोनी योग्य पसंदगी सारा शब्दो जेने लोको जडब्थी समझी शके लोको ने शामभडवा वांचवा गमे एवा शब्दोनो उप्योग थवो जोईए साहित्य पुस्तको पत्र लेखन हस्त प्रत इमेल वर्तमान पत्रो सामी को जाहेर खबरो चोपानिया फर्फरिया वगेरे लेखित माहिती संचारना उदाहरणों छे साहित्य द्वारा माहिती रजू करवा मावे छे जुदी जुदी कंपनियों के संस्था ओछे पोताना अंगत साहित्य प्रकाशनों बहार पाडती होई छे अने तेमा पोताना आंगेनी कमपनीओ आंगेनी पोतानी संस्था आंगेनी छे माहिती यो रजू करती होये छे दाखला तरी कि एकोई शाङ के खोलेजो छे एशूं करवानी छे मुटा भागे कोलेजो, self-finance कोलेजो छे एशूं करे छे तोके पोतानी कोलेज अतियार सुदीना बधाज वर्षो ना जेकाई कारिय करमों तैया छे तेना जेकाई प्रोफेसरों छे तेमज पोतानि कोलेज उंगेनी जेकाए 22 छे तेने रजु करती पोतानि एक साहित्य पोतानू प्रकाशन बाहर पाले छे अन्य प्रकाशन मां पोताने कोलेज ने लगती बदीज माहितियो ते रजु करती होई छे आरी ते कम्पनियों पणा प्रकार्णू कारिय करती होई छे के पोतानी कम्पनीने लगती बतीज बाबतों अंगेनी छे ए रजुआत ते पोताना प्रकाशनों मां साहित्यमां करती होई छे पची पुस्तकों मां पण छे ए माहिती संचार लेखी थाई शके छे पत्र लेखन द्वारा हस्त प्रतों द्वारा राबत के हास द्वारा लखायेला जे काई साहित्यों छे जे काई कम्पनीने लगती बाबतों छे एनी रजुआत थाई छे इमेल द्वारा थई शके आलना टेखनोलोजीना युगमा एक खूप सारु एव माध्यम छे वर्तमान पत्रों द्वारा न्यूजपेपर न मापन कम्पनीयों पोतानी जाहेरा तो आपती होई छे सामी इको द्वारा सामी इको को ने कही शकाई के जे मोटा भागे छे सब्ताहमा एक वखत एले के अठवाडियामा एक वखत आवतू होई कोई मुख्य दिव से आवतू होई ब्राबर वर्तमान पत्रों माँ खास चे पूर्तियों आवे एशूं होई बधावार प्रमाणे अलग-अलग होई छे ब्राबर रवी वारे आवती होई तो ये रवी पूर्ति शाय छे एरी त्या सामी कोई ना पछी जाहेर खबरो फ मूटा होड़िंग लगाए मा आवता होई छे रस्ता उपर जाहेर स्थाडव उपर जाहेर रस्ता उपर छे ए कम्पनिवों शाडवों खोलेज उपोतानी संस्थानाँ छे ए आवा हूर्डिंग लगाओती होई छे पछी चोपानिया के फरफरिया छापानि अंदर जे ओला न्यूसपेपर नी अंदर जे का गलो आवे छे कम्तनी ओ पोतानी जाहरातो करवा मा टेशुं करे छे आवा फरफरिया छे न्यूसपेपर द्वारा छे लोको सुधी पोहँचाडती होई छे वगेरे लेखित माहीती संचार ना उदाहरणों छे तो आथयू लेखित माहीती संचार हवे पच्छीनू छे द्रश्य माहीती संचार बराबर के जने जोईने जे मां बोलवानू पणावतू नथी के साबढ़वानू पणावतू नथी पण मात्र श्यूं के चित्र द्वारा, प्रतिको द्वारा, चिन हो द्वारा छे, ए जोईने लोको एनी माहीती मियाण विशकता होई छे, दाखला तरीके दर्रेक संस्थावो छे, ए दर्रेक संस्थानू एक चिन होई छे, एनू प्रतिक होई छे, बराबर जेनाव पर्थी जाने शका है कि भई आ चिनह छे ए आ संस्था नूं छे दरेक बैंक छे तो दरेक बैंक नो एक सिंबौल होई छे ब्राबर ए सिंबौल पर्थी आपड़े जानी शकिये छे कि आ वस्तूँ छे आ पास्बूक छे प्रतिको चित्रो आलेक नक्षा रंग वगिरे द्वारा बोले के साम्ड़या वगर समझीने थती माहीती संचार नी जोई समझीने थती माहीती संचार नी पद्धती ने द्रश्य पद्धती केहवामा आवे छे ब्राबर तेमा कोई पन व्यक्ति द्वारा माहीती बोलवामा पन आवती नथी केने लखीने रजु करवामा पन आवती नथी मात्र एने जोई समझी ने माहीती संचारनी पद्धती थती होई तेने द्रश्य पद्धती केहवामा आवती होई छे त्यार पच्छी नो माहीती संचार नी पद्धती नो प्रकार छे स्राव्य माहीती संचार तो सोश्यल मिडिया मा आये खुब महत्वनी बाबत छे ब्राबर स्राव्य माहीती संचार एक लेके ओडियो ओडियो द्वारा कोई माहीती रजु करवा मावे कोई पण व्यक्ती छे, कोई विशे पर चर्चा करवा इछे छे, तो ये शूं करे छे एनो ओडियो बनावे छे, अने लोको सुधी एनी माहीती पहुँचाडे छे तो भाशा के शब्दोना उप्योग तथा जुदा जुदा अवाज द्वारा बोलनार अने सामभणनार साम सामे न होई, तो पण थती माहीती संचारनी पद्धती, एटले स्टाव्य माहीती संचारनी पद्धती रेडियो, टेलिफोन, सीडी, टेप रेकोडर, वगेरे आपद्धती ना उद्धा हरणों छे, बराबर, रेडियो द्वारा, टेलिफोन द्वारा, सीडी द्वारा, टेप रेकोडर द्वारा, अने हालमा सोशेल मेडिया मां उप्योगी छे, वा स्पीकर द्वारा छे, ए कारिय थई शक्तू होई छे एटले एशुन धयू श्राव्य जिने मात्रने मात्र साम्भडी ने छे माहीती संचार मेलवा मावे छे मा कोई व्यक्ति ये छे साम सामे उभारेहवानी जरूर पड़ती नथी पछीनों प्रकार छे द्रश्य अने स्राव्य माहीती संचार तो आ माहीती संचार नी एवी पद्धती छे के जे मा जोवानू अने साम्भडवानू बन्ने साथे थतू होई चलचित्र, डिवीडी, टेलिवीजन, कंप्यूटर जेवा माध्यमों के उपकरणों मा जोवानू अने साम्भडवानू साथे शाथे थाय छे तेसी ते द्रश्य स्राव्य पद्धती ना उदाहर अणों छे ग्षे कके पन प्रकारनी बाबतों छे एमा साम्भडवानी पन होई छे एटले ये शुन्हयू द्रश्य औने स्राव्य माहिती संचार, जोवानू पण औने सामभणवानू पण, एटले चलचीत्र, डिवीडी, टेलिविजन, कम्प्यूटर आब बदायेना माध्यमों छे त्यार बाद छे, मौन, माहिती संचार, शब्दो वगर पण शक्य छे, माहिती संचार नी एवी पद्धती, के जेमा शब्दोने गेर हाजरी होई, तेने मौन तरीके ओडखवामा आवे छे मौन सहमती सुचक होई छे, तो क्यारेक असहमती पण दर्शावे छे, मौन पालेने सम वेदना प्रगट कराये छे शाब्दीक अभी व्यक्ती मा वच्चे वपराती थोडी क्षण माटेनी चुपकी दी त्यान खेंचनारी के वस्तू पर भार मुकवानू सुचन करे छे ब्राबर श्यूं करवामा आवे कोई पण व्यक्ती ओ वच्चे कोई पण वाद्चित थै रही छे तो गणी वखत पोताना मंतव्यों छे कोई पण व्यक्ती मोन रही ने मूंगी रही ने पण रजू करती होई छे राबर के एना अंदर नी लागनियों एना विचारों ने छे मोन द्वारा पण समझी शकाता होई छे एटले अही आ मोन माहिती संचार शें छे के दरेक वक्ते उजरूरी नथी के माहिती बोली ने के लखी ने ज रजू करी शकाई गणी वखत माहिती ने मोन द्वारा पण रजू करी शकाती होई छे तो एने श्यू के वाई मोन माहिती संचार तरीके वडखवा मा आवे छे अने आ मोन माहिती संचार शे सहमती सुचक एटले दरेक व्यक्ती तेमा सहमत होई पण शके के क्या रेक अ सहमती पण होई एटले के घणी वखते अ सहमत पण होई छे दरेक व्यक्ती ने मोन माहिती संचार सारोज लागे एवु जरूरी होतु नथी कोई व्यक्ति द्वारा कोई वात आपनी सामे रजू करवा मा आवी तो आपने एनो जवाब देवा इछी ए पण अने घणी वकत न पणी छे एटले एनो कोई प्रश्ण एना ए प्रश्ण नो जवाब आपनी पासे हालमा उ माहिती संचार केहवा मा आवे छे तो दंधा की ये एक कम्मा पन आवी प्रक्रियावो थती होई छे माहिती संचार नी पद्धतियो मा मोखिक माहिती संचार औने लेखित माहिती संचार सवथी वदू वपराती औने प्रचलीत पद्धतियो छे विचार, विभावना, माहीती अने लागणीना आदान प्रदान उप्रांत विदिवत माहीती संचार आ पद्धतियों द्वारा सरण अने सफ़ल बने और तो जेटली पण माहीती संचार ने पदधतिओ जोई ए पदधतिओ मां मुख्य बे पदधतिओ छे मोखिक माहीती संचार औने लेखित माहीती संचार अने मोटा भागे दंदा की एक कमो अने संस्थावो आ बन्ने माहीती संचार नू जो उप्योग करता जोवा मरता होई छे अन्ने माहीती संचार छे एनो उप्योग उचो करवा मावतो होई छे एटले हवे आपने मोखिक माहीती संचार औने लेखित माहीती संचार छे तेना अंगेनी विश्त्रूत चर्चा करवानी छे चालो तो प्रथाम छे मोखिक माहीती संचार नी पद्धती माहीती संचार माटे सवथी उपयोगी एवुसाधन एटले भाशा पाशा के शब्द ए महत्वनू साधन छे तेने समझवा उपयोग मालेवा के तेमा पारंगत थवा माटे चार प्रकार ना काउशल्य नो प्रयोग ठाई छे सांबड़ू, बोलवू, वाँचव, औने लखू. ब्राबर भाशा ये मुख्या छे त्यार बाद एने उपयोग मालेवा माटे श्यू करवा मावे छे तोकर च्यार काउशल्यों होवा जरूरी छे चेमा सांबलवू, बोलवू, वाचू अने लखू मोखिक माहिती संचार मा बे सांबलवू अने बोलवू तथा लेखित माहिती संचार मा वाचू अने लखू आ प्रकारना चार कवशल्यों नो उप्योग करवा मा आवे छे मोफिक माहिती संचार मां बोलनार एवी भाषा के शब्दो अने वाक्य रचनानों उप्योग करी जरुरियात मुझब हाव भाव हलन चलननों प्रयोग करी मोटे थी बोलीने माहिती नी आपले करवानों प्रयतन करे छे जेथी सामबणनार ने समझ पड़े आपदती द्वारा व्यक्ती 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 अने जूत जूत अने व्यक्ती अने जूत जूत वच्चे माहिती संचार थाई शके छे वातचीत, वार्तालाप, सम्वाद, गोष्ठी, भाशन, चूथ चर्चा जेवा विवीद स्वरूपो द्वारा मोखिक माहीती संचार ठाए छे बर्याबर तो सव प्रसम्षनी रजुवात ठाए मोखिक माहीती संचार नी केमा बोलनार व्यक्ती छे एवी भाशा आने शब्दोनों उप्योग करे छे साथे साथे जिया जरूर होए त्या पोताना हावभाव रजु करे छे एटले के पोताना चेहरा परना एक्सप्रेशन रजु करे छे हलन चलननों प्रियोग करे छे हाथ द्वारा एने हलन चलन करीने माहीतीनी रजुवात ठती होई छे आने साथे साथे मोटे थी पोली ने ए माहीती नी आपले करवानो प्रयतन करे छे जेथी सामभणनार ने ए समझवामा उप्योगी बने अने आ पद्धती कोना वच्चे तो के बे व्यक्ति ओ वच्चे पछी एक व्यक्ति अने सामे बे ठेला जूत वच्चे पछी जूत औने एक व्यक्ति वच्चे एटले के आशूं छे तो आपणे जया माहीती संचार नी पद्धती नी सामान्य माहीती मेल वियती एने रजू करे छे एटले के कोई पण बे व्यक्ति वो वच्चे माहीती संचार थतो होई पछी बोलनार व्यक्ती एक होई अने सामभरनार सामे बेठेलू जूत होई तिया माहीती संचार पछी तो के बोलनार व्यक्ती छे आखु जूत होई अने सामभरनार कोई एक व्यक्ती होई तेमच बोलनार अने सामभरनार बनने आखा जूत मा वेंचायला होई छे तो ए जग्याए छे आवो माहीती संचार थई शके छे अने के ए माहीती संचार माटे छे एना जुदा जुदा स्वरूप हो छे जे आपड़े उपर मोखिक माहीती संचार नी समझूती मेला वक्ती वक्ते जो यहा हता हवे छे मोखिक माहिती संचार पद्धती ना फाइदावो बराबर तो मोखिक माहिती संचार द्वारा पेटी ने कम्पनी ने के कोई पन व्यक्ति ओने केवा फाइदावो थता होई छे तेमा प्रत्थम छे माहीती संचार नी पद्धती सौथी सरण, हाथ वगी अने सौथी वदू अपराती पद्धती छे बराबर एनो प्रत्थम फाइदोशूं छे के मोट्टा भागे माहीती संचार छे ए बोली नेज रजू थतो होई छे बोली ने रजू था एनो पाच्छार नू एनो तत्व शूं तो के जडब्थी लोको एने समझी शक्के छे एटला माटे एकेवी पद्धती छे तो के सौथी सरण छे बराबर माहीती संचार एवी ज्वियक्ती ओ रजू करी शके जे सारी ते बोली शक्ती होई एटले एकेवी छे सरण पद्धती छे हाथ वगी छे अने सवथी वदू वप्राती पद्धती छे हाथ वगी एटले शूं एने के आपणे गुत्वा जवी पडती न थी आपणने खबर छे के आपणे शूं रजू करवानू छे मुनमा केवा विचारों छे एने रजु करवा माटे आपनी पासे जीब छे बराबर आपनी पासे शब्दों छे अने एना द्वाराज ए माहितीने रजु करवानी होई छे पछीनू बिजु छे कागल केपेन वगेरेनी जरूर पड़ती अहिया कोई पण साधनों नी जरूर पड़ती नथी जे साधननों प्योक करवानों छे आपना शरीर नी अन्दर रज छे जीब द्वाराज ए माहितीने रजु करवानी होई छे पछीनों मुद्दों छे सामान्य पणे प्रत्यक्ष्रिते थनार आ पद्धती मा बोलनार ने सामपणनार नों प्रतिपाव तुरंत मले छे तेथी गुंच्वन बरी परिस्थीती उबी थाई तो तेनू निराकरण पण तुरत लावी शकाई चे, साम सामेज व्यक्ति उद्धवारा माहिती संचार रजुथै रईयो छे एटले शून थवानू छे, तो के जो सामपणनार व्यक्तिने छे एकोई प्रकारनी मुष्केली हशे, कोई प्रश्णों हशे तो ए तरत बोलनार व्यक्तिने पुछी शके छे एने कोई मुझवण छे तो ए मुझवण नू निराकरणते तरत ज लावी शके छे तलिया एनो एक खुब महत्वनो एवफाइदो छे त्यार बाद साम्भणनार तरफ थी मलतो त्वरीत प्रतिभाव बोलनार ने उच्छा प्रेरक अने प्रेरना दाईी बने छे ब्रेबर शुन थवानू छे के साम्भणनार तरफ थी जे प्रतिभाव मले छे ए प्रतिभाव थी ते बोलनार व्यक्तिने उच्छा जगाडी शके छे ने ने एक प्रेरना आपी शके छे के सारो प्रतिभाव मल छे तो पछी फरीवखत एम व्यक्तिने बोलनार व्यक्तिने म उच्छा प्रेरक बनावे छे त्यार बाद माहिती नी आपले नी आपद्धती मां बोलनारने सामबनार तरफ थी जडबती प्रतिपाव मले छे अने ते अनुसार साधन माध्यम्मा परिवर्तन लावी सुधारना करी शके छे ते थी माहिती संचारनी सफरताना संजोगो नहिवत बने असफरताना संजोगो नहिवत बने छे तरत जेने प्रतिपाव मले छे के ते जे बोली रहियो छे ते सामेनी व्यक्ती केटली सारी रिते समझी शके छे जो एने भूल जणा छे तो तरतत सामेनी व्यक्ति तरफ थी एने कोई प्रतिभाव मढवाना छे कि तमें बोलेला शब्दो अमने समझवामा तकलिफ पड़े छे अथवा तो तमारी एहिया भूल छे आवा प्रतिभावो मढशे एटले बोलनार व्यक्ति तरतत शूं करी शकवानों छे तो के अने जे साधन आने माध्यमोनों उप्योग करियो छे तेमा ते फेरफार करी शक्षे अने तेना काराणे छे माहिती संजार छे ए मोटा भागे अ सफ़ल थतो रोकी शकाए छे लेके तरत जेमा बदलाव लावी शकाशे अने जेथी करीने हवे लोकोंने समझाए शके तेवा साधनों आने माध्यमोनों उप्योग करवामा आउशे पच्छीनों मुद्दों छे के सांभनार चो निरक्षर होई तो पण माहितीनू प्रत्यायन आ पद्धतीमा शक्य बने छे बराबर के एहीं काई वाच्वा लखवानू छे नै एटले जो कोई व्यक्ती बनेला नहीं होई अबण व्यक्ती ओ हशे तो एने ए समझवामा पण कोई तकलिफ पड़वानी नथी काण के माचता लखता नथी शिख्या परन्तु ए जे सामेनी व्यक्ती एने माहिती आपी रही छे एने ते जड़प्थी समझी शके छे एने सामबढ़ी ने ते माथी कईक ने कईक तातपरिय छे पोते काटी शके छे औने आ पद्धती माँ समयनों बच्चाव थाई छे खुब ज महत्वनों एवो फाइदो छे के आपद्धती माँ छे ए समयनों बच्चाव करी शकाए छे गएही लखवानू पछी पाच्वेने सारी रिते रजू गरवानू बराबर एमा प्रेजन्टेशन होओ जो एवे लखीने माहिती जारे रजू थती वोए एटले योग्येरी ते मनमा विचारो लावता जवान चे फरीपाचै विचारो ने कागळ बर उतार्ता जवाना चे जो एमाकोई भूल थाय छे तो फरीपाचै इन्येन नवे सर्थी रजू करवाना चे एकले एमा घणों बदों समय जाए छे साथे साथे खर्चपण बदी जाई छे बराबर एटला मां टेश्यू करवान आव मोखिक रिते रजू करवा मा आवे चे औने तेना कारणे चे एक खर्च पण ओछो थाई छे औने समय नोपन बचाव करी शकाई छे बड़ाबर तो आ हता मोखिक माहिती संचार ना फाइदा फरी एक वखत जड़प्ती जोई शके के सवथी पहलू शूं छे तो के माहिती संचार सरण छे हाथ वगो छे औने सवथी वदू वप्राती पद्धती छे पछी बीजू के मा कागल पेननी जरूर रहती नथी जेथी खर्च ओछो थाई छे पछी नो त्री जोशूं छे तो के सामभण नार नो प्रतिभाव तरत मली जाए छे अने तेना कारणे कोई गुजवन के कोई भूल रहती नथी अने जो जणाई तो तेनू निराकराण त दज़िल करत लावी शक्याए छे पच्छी नो पोईंट छे के सामभण नार ना प्रतिभाव थी बोल नार उच्छा भेर फरी एक नवी प्रक्रिया शरू करी शके छे अने एने प्रेरणा मलै छे पच्छी नों मुद्धो छे माहितीनी आपले नी पड़ीआती मां बोल न आप दती द्वारा समय नो बचाव थई शके छे हवे आगण मोखिक माहिती संचार पद्धती नी मरिया दावो तो तेमा जोई ए सव प्रथम मुद्धो समवाद अने चर्चा जेवा आ पद्धती ना स्वरूपो क्यारेक वाद विवाद माँ परिणमे ए उपन बने ए संजो गोमा मोखिक माहिती संचार अ सफळ पूर्वार छई शके छवे ना गेर फाइदा ओशूं छे के घणी वखत छे वाद विवाद थाई जतों होई छे बोलनार व्यक्ति कोई माहिती रजू करे एडले सामपडनार तरत जेनो प्रतिबा वापवानों छे के पई तमे जे माहिती रजू करी एमाथी अमने आउ जानवा मले छे जे कोई विरोध उपा करी शके छे एक बिजी व्यक्तिवो वचे एना द्वारा वाद विवाद थता होई छे जेथी ए संजोगो मा मोखिक माहिती संचार के वो थाई छे और सफळ पूर्वार थाई छे पछी नू छे उपर युक्त संजोगो उबा थाई तो समय अने शक्तिनो बगाड थाई छे ब्राबर एटले के जे प्रमाणे नकी करियू होई छे माहिती आपनारे के आटला समयमा माहिती पूरी आप आई जशे लोकोंने जडब्थी समझावी शकाशे परन्तु श्यूँ थाई छे के कोई मुद्धा उपर एवी चर्चा थाई छे के जेती करीने तियाने त्या माहिती संचार नी आगर नी प्रक्रिया अटकी जाई छे तेमज माहीती आपनार व्यक्तिना समय अने शक्तिनो बगाड थाय छे जितली माहीती पूरी आफ्पानी होई छे आपी शक्ता नथी विरोदो था शेरले मांती कैक ने कैक नवी चर्चावो निकरती जशे ने तेना काराने समय नो बगाड थाय छे तो अहीं आपने जो यू के फाइदा मा एउ जणायू के समय नो बचाव थाई छे ने गेर फाइदा मा एउ के छे के समय नो बगाड थाई छे पण हवे आबाबच्चे माहीती आपनार व्यक्ती उपराधार राखे छे के एणे अगावती जे वी रिते एनी तयारी करवानी छे के कोई पण व्यक्ती ने ए विरोधुबो न करे एने नुक्षान न करतु होई अने जे माहीती जेटला समय मा आपफाने छे एटला समय मा ए पूरी थाई जती होए बराबर एटले अगावथी जेना शब्दो अने तेन्नू चेकाई बोलवानी शक्ती छे नो योग्यारी ते उप्योग थयो होवो जोईए पछी छे कहेल बोलेल साम्ड़ेल के सम्बढवेल माहिती नी विश्वस नीता हम्मेशा ओछी होई छे हवे बोलवा मावेली माहिती माश्यू थाषे एक व्यक्ती बिजी व्यक्ती ने के छे एटले ए स्पष्ट छे पछे बिजी व्यक्ती जारे त्री जी व्यक्ती ने माहिती केहवाज जशे त्यारे केवी थाई जवानी छे तेना सब्दो बदलाई जवाना चे अथवा तो कोई संजोगो मां के पेला मुद्धा माजे मायू वाद विवात थाई छे तो सामपड़ना रेनो उंदो पकोई अर्थ काटे बराबर एने जे सामपड़ो एना थे कोई उंदो अर्थ काट चे तो एवा संजोगो मां थवानू छे आ माहिती संजार योग्य साबित थवानो नथी एटला आ माहितीनी विश्वसनी ता हम्मेशा केवी ओई छे ओचे होई छे आपड़ने कोई व्यक्ति कोई वात कहे छे तो ए मोटा भागे विश्वसनी अच्छे साचीज छे एवु आपने साबित करवानू र जाहरात करवामा आवती होई तो एक कम्पनियों जे जाहरात मा वस्तुओ बतावी एवीज वस्तुओ आपने दुकांदार तरफ ही मल शे के ना एवाज फाइदावो थशे एवु आपने मानी लेवानू होतु नथी खरे खर्शून साई छे कम्पनियों जे विवस्तुओ जाहरात मा बतावे छे ते विवस्तुओ खरे खर होती नथी खणी वखत तेना गेर फाइदावो पन जोबा मलता होई छे नकली वस्तुओ पना पड़ने मलती होई छे एटले ए विश्वस निये होई तेवु हम्मेशा ओचू होई छे पचि मोखिक माहिती संचार लेखित पुरावानी गेर हाजरी मा आधारभूत गणातो नथी जो लेखित पुरावो लखेली कोई पन माहिती छे एक कोई पन समय कोई पन संजोगो मा आपने एनने साबित करी शक्ये छे पन बोलाए लुचे एक वखत थाती नथी एटले एन थोड़ा समय पची पन जो आपने एनी साबिती आप पी अशे तो ए आपी शकाई नहीं एटले लेखित पुरावा वगर छे एके वी गणाई योग्य गणाती नथी अने पांच मो मुद्धो के जो माहीती विशद अने विस्त्रूत होई तो बोलनार पक्षिया पद्धती द्वारा सफरता मलती नथी अवे मोखिक माहीती संचार छे ए मोटा भागे टुकी माहीती माटे उप्योग मा लेवातो छे खुब विशद एले के विशाल प्रमाण मा फेलाएली होई मोटी माहीती होई विस्त्रूत होई विस्तार थे एने रजू करवानी होई वधारे बाबतों नोए मा समावेश थतो होई तो बोलनार पक्ष छे त्यारे मोखिक माहीती संचार ने उप्योग करी शके नई करनके सामपड़नार व्यक्ति पछे एमा थी केटलूक याद राखे केटलिक बाबतों ने समझे बराबर एथले आवा संजोगों मा विशाल माहीती होई त्यारे मोखिक माहीती संचार ने उप्योग मा लही शकाई नई त्यार बाद छे मोखिक माहीती बोलनार अने सामपड़नार बनने पक्षे तबक्कावार लामबा समय सुधी याद रही शकती नथी ब्राबर के वधारे माहीती हशे तो यह मोखिक माहीती काई बद्धा लोको छे ए लामबा समय सुधी याद राखी शकवाना न थी ब्राबर के वधारे माहीती काई बद्धा लोको छे लामबा समय सुधी याद राखी शकाई न थी चाड़ते वक्ते काई ए ने एज रिते केहवा मा आवती न थी में तमने कहेली वाद छे तमे कोई त्रीजी व्यक्ती ने कहशो तो यह ए ना एज शब्धो माहीती ने बद्धानी बोलवानी रित छे ए प्रमाणे माहीती केवी थाई जशे बदलाई जशे एमा नवा अने बिजा अर्थनों समावेश थाई गयो हशे जेक विवाद जेक विरोधुभो करी शके छे पचीनों एनों मुद्धों छे के मोखिक माहीती प्रसारनी आपद्धती मा बोलणारनी वक्रुत्व छटा अने रजुवाद योग्या न होई तो अर्थनों अना अर्थ मैं कि दू ए रिते के एने जे माहीती रजु करवानी छे योग्या रिते रजु करवी जोई ए कोई पण व्यक्ती ने कोई वाद केहवी छे तो एने ए रिते रजु करवानी छे के जेनों कोई विरोध न उपो थाई तेना अर्थनों अनर्थनों थाई शाची रिते माहीत तीने रजू करी शकायाने सारी रिते के जेथी सामभरनार व्यक्ती छे एनो कोई विरोध उप्भो करे नई एने उन्धी रिते न समझाये अनर्थ न थाय अर्थ नो ए रिते माहितीने रजू करवी जोईए पचीनू छे बोलनारे बोलता पहला विचार करवो रहियो केमके मोमाथी बोला एला शब्दो पाचा खेची शकाता नथी ब्राबर के जीब छे एमाथी एक वखत जे वाक्यों निकले छे एने पची काय आपने पाचा लई शकता नथी एटले घणी वखते एवुपण बन्तू होई छे के जेना काराणे सांबढ़नार व्यक्तिने अथ्वा तो ए माहिती जेने असर करती होई तेने ए विरोधुभो करावी शके छे अने एज रिते छे ए माहितीने सारी रिते रजू करवी जरूरी छे एटले माहिती जारे बोलवा आवे तो ए बोलता पहला एने विचारी लेवी जरूरी छे के बए आ बात हुआ ने कहवा नी छू तो एमारे एने कहवी योग्य छे के नथी आमा ही ती रजू करवानी छे तो एमा ही ती रजू करवी योग्य छे के न थी अथवा तो एमा जे शब्दों नो उप्योग थे हो छे ए शब्दों योग्य छे के नहीं जे थी सामपड़नार व्यक्तिने के कोई पण व्यक्तिने ते असर करे नहीं तो आउ घणी वखत आपण ने समाचारों मां जाहरा तोमां जोवा मलतू होई छे कोई एवा न्यूज छे ए आपपा माव्या होई कोई चैनल द्वारा के जेथी करीने इव जेते व्यक्तियों ने असर पहुंचारता होई अथवा तो खास करीने फिल्मों मां आपणे जोई शकता होई छे ये कोई एवी फिल्म छे जेने टीवी उपण रजु करवा मां आववानी छे तो एवना पण गणा बदा विशे हो के ते कोई जाती ने असर करती होई कोई व्यक्तियों ने असर करती होई ब्राबर एना विशे खराब के इने अन्याई थाई एउ रजू करवा मा आयू होए तो तेवा संजोगो मा छे ए आ माहिती योग्य न गणाई एटले विचारो छे एने रजू करता पहला एनी विशे बे वार त्रण वार विचारी लेहू वधारे सारू छे एने त्यार वादत जो योग्य लागे तो एने लोको सामे रजू करवा जोईए तो आपनों मोखिक माहीती संचार तो आदनी आफणी चर्चा ने आपने अहिया सुधी राखिये छी हवे पच्छी नों लेखित माहीती संचार छे तेनी आपने पच्छीना लेक्चर मां चर्चा करीशू झाल झाल